नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life Coach. और आज के हमारे मोटिवेशनल टॉक का टॉपिक है कि बहुत पढ़े लिखे लोग क्यों असफल हो जाते हैं। स्पेशली इंडिया के अंदर ऐसा होता है और बहुत कम पढ़े लिखे लोग भी बहुत ज़्यादा सफलता प्राप्त कर लेते हैं। और ये सिर्फ इंडिया में नहीं होता है, पूरी दुनिया के अंदर ऐसा होता है कि कम पढ़े लिखे लोग बहुत ज़्यादा टॉप पर पहुंचते हैं। जितने भी टॉप पोजीशन होते हैं, जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा सफल लोगों से आप मिलेंगे, उनकी स्टोरी को जानेंगे तो आप पाएंगे कि जो ट्रेडिशनल पढ़ाई होती है वो बहुत कम करते हैं और वो बहुत ज़्यादा सफल होते हैं। तो कभी-कभी जैसे मेरे मन में भी आया था जब मैं अपनी स्कूल की पढ़ाई कर रहा था, और इसके बाद शायद उसी चीज़ ने जो बार-बार मैंने खोज की कि ऐसा क्यों होता है कि आमिर खान सिर्फ टेंथ या ट्वेल्थ पढ़े हुए हैं वो इतने सफल हैं, सचिन तेंदुलकर सिर्फ एट्थ या टेंथ पढ़े हुए हैं वो इतने सफल हैं, मार्क जुकरबर्ग को देखा मैंने, स्टीव जॉब्स को देखा मैंने, बहुत सारे लोगों की केस स्टडी की जब मैं स्कूल कॉलेज में था। मतलब कॉलेज तो मैंने फर्स्ट ईयर ही, मतलब फर्स्ट सेमेस्टर पढ़ा था, लेकिन उसके पहले सिर्फ ट्वेल्थ तक ही मैंने पढ़ाई की है, उसके बाद कॉलेज भी नहीं पढ़ाई की। तो जब मैं स्कूल में था तो मैं भी देखा करता था कि यार ऐसा क्या है कि बहुत बड़े-बड़े पढ़े लिखे लोग जो हैं ऐसी कंपनीज में काम कर रहे हैं जिस जिनके जो मालिक है वो पढ़े लिखे नहीं हैं, या फिर ऐसे लोगों के पीछे हम भाग रहे हैं जो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं लेकिन अपनी अपनी फील्ड में बादशाह हैं वो लोग। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो कम पढ़े लिखे लोगों को भी सफल बना देती है और बहुत ज़्यादा डिग्री लेने वाले या जिसको हम पढ़े लिखे कहते हैं ऐसे लोगों को भी बहुत ज़्यादा सफल नहीं होने देती है, नॉर्मल ही रखती है अपने जीवन में। जब मैं इसका आंसर खोजने के लिए गया तो बहुत सारी बातें सामने आई। देखिए, सबसे पहली चीज़ होती है आपके अंदर वो जोश, वो जुनून, वो कुछ अलग सा कर गुजरने का जो हिम्मत होता है वो होना। जैसे मान लीजिए कि मैंने भी ट्वेल्थ तक पढ़ाई की, लेकिन जब मैं एक दिन अपने पिताजी के साथ बैठा था, शायद नाइन्थ या टेंथ की, टेंथ की बात होगी, और उसके बाद मैं अपने पिताजी के साथ गैरेज पर बैठा था। मैंने अपने पिताजी से कहा कि देखिए आमिर खान का एक लेख आया है और वो कह रहे हैं कि जो व्यक्ति कुछ भी अपने जीवन में करना चाहता है तो उसे अपने दिल की चीज़, मतलब जो दिल में आए, जो दिल से इच्छा हो उसकी, वही काम करना चाहिए। अब मैंने अपने पिताजी को जैसे ही ये बात बताई, उन्होंने ऐसा कहा कि वो बड़े लोग हैं इसलिए ऐसी बातें करते हैं। साफ सा मतलब है आपके माता-पिता भी कई बार आपको ऐसा कहते होंगे, जब आप किसी का एग्जाम्पल देते होंगे तो आपके माता-पिता कहते होंगे कि यार वो बहुत बड़े लोग हैं इसलिए ऐसी बातें कर रहे हैं। लेकिन एक सेकंड भी नहीं लगाया मैंने अपने पिताजी को जवाब देने में, और वो जवाब क्या था कि पिताजी वो बड़े लोग हैं इसलिए ऐसी बातें नहीं कर रहे हैं, वो ऐसी बातें करते हैं इसलिए वो बड़े लोग बन गए हैं। मतलब कहने का साफ था। मेरी एज कम थी, शायद मेरे पिताजी से मेरी ऐसी बातें करना भी उस एज में गलत था, लेकिन जो बात मैंने कही थी आज मुझे लगता है कि वो बहुत सही बात थी। क्या बात थी कि अक्सर ऐसा होता है कि सोसाइटी में जो ट्रेडिशनल पढ़ाई होती है या जो ट्रेडिशनल चीज़ें होती हैं उन्हें ही उन्हें ही लोग फॉलो करते हैं, उन्हें ही करने की कोशिश करते हैं और एक भेड़ चाल चल जाती है। अब कोई भी व्यक्ति एक ट्रेडिशनल चीज़ करने की कोशिश करता है और उसी को कई लोग कॉपी करते रहते हैं तो सेम समाज हो जाता है। अब उस समय में हर व्यक्ति इंजीनियरिंग कर रहा था, बैंक रेलवे एसएससी की तैयारी कर रहा था, आईएएस आईपीएस बनना चाहता था, सेम चीज़ थी। लेकिन मैंने एक अलग चीज़ सोची कि यार मैं जब जिस क्षेत्र में रहता हूँ, या उस समय इंडिया में भी ऐसा नहीं था क्योंकि मैं नाइन्थ टेंथ क्लास में था और मैं बहुत ज़्यादा एंथोनी रॉबिन्स जो है, जो कि अमेरिका के मोटिवेशनल स्पीकर है, मतलब वो तो पूरी दुनिया के मोटिवेशनल स्पीकर हैं, उनको मैं बहुत ज़्यादा सुना करता था और बहुत ज़्यादा उनसे इंग्लिश, क्योंकि उस समय मैं इंग्लिश स्पोकन भी सीख रहा था, तो इंग्लिश को सुनने के लिए, इंप्रूव करने के लिए मैंने उनको सीखना और आ, सुनना समझना शुरू किया। तो वहाँ से मुझे समझ में आया कि यार ये व्यक्ति तो अलग किस्म का व्यक्ति है। जब स्पीच देते थे तो मुझे बड़ा मज़ा आता था कि यार कितनी शानदार स्पीच देते हैं, कितने अच्छे व्यक्ति हैं। और धीरे धीरे करके वहीं से मेरे अंदर भी आया कि यार मुझे भी ऐसा ही बनना है, या ये मेरी इंस्पिरेशन है, मुझे भी मोटिवेशनल स्पीकर बनना है। अब ये जब थॉट जो है मैं अपने फैमिली में, अपने समाज में लेकर जाता था तो लोग कहते थे कि ऐसी भी कोई पोस्ट होती है क्या, ऐसा भी कोई इंसान होता है क्या जो सिर्फ बोलेगा और उसे लोग सुनेंगे और उसके पैसे देंगे? ऐसा थोड़ी ना होता है। लोग डॉक्टर होते हैं, इंजीनियर होते हैं, बहुत सारी और पोस्ट होती है जिनके लिए बहुत सारी पढ़ाई करना पड़ता है और तब जाकर आप एक सफल व्यक्ति मान बनते हैं। अब लोग मानते ही नहीं थे कि इस प्रकार की भी कोई पोस्ट होती है। जब धीरे धीरे समय आगे बढ़ा, 2012, 13, 14, 15 आया, YouTube की जो दुनिया है वो आई और उसके बाद सोशल मीडिया का जो प्लेटफॉर्म खड़ा हुआ या जो वहाँ से लोगों को सफलता मिलना शुरू हुई, उसके बाद लोगों को समझ में आया कि नहीं, ऐसे भी हो सकता है। आज की कंडीशन ये हो गई है कि आप देखेंगे कि बहुत सारे social media influencer, actor, singer या फिर अलग-अलग फील्ड्स के लोग जो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नाम कमाया है, पैसे कमा रहे हैं उन लोगों से जिन्होंने बहुत सारी बहुत सारी डिग्रियां की है। मान लीजिए कि किसी व्यक्ति ने बी कॉम कर लिया, एम कॉम कर लिया, एम एस सी कर लिया, बी एस सी कर लिया, तो वो उतने पैसे नहीं कमा पा रहा है या वो लाइफ में उतना सफल नहीं है जिस व्यक्ति ने अपनी एक्स्ट्रा स्किल्स को लोगों के सामने शो किया और उससे पैसा कमा रहा है या उससे नाम कमा रहा है। तो यहाँ पर कई बार हमें भी ताने पड़ते हैं सोसाइटी के द्वारा कि देखो हमने तो इतनी ज़्यादा पढ़ाई की थी और हम सफल नहीं हो पाए, और देखो वो तो कुछ नहीं करता है, वो तो सिर्फ बोलता है और वो इतने पैसे कमाता है या वो इतना सफल है या उसका इतना नाम है। अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट समझने वाली बात यह है कि कम पढ़ा लिखा होकर सफल होने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि उस व्यक्ति ने कोई पढ़ाई नहीं की है। उस व्यक्ति ने अपने जीवन की असली पढ़ाई की है, उस व्यक्ति ने अपने जीवन में किसी स्किल की बहुत ज़्यादा पढ़ाई की है। उस व्यक्ति ने किसी स्किल को जब आप B B com, B A, B S C इस प्रकार की डिग्रीज कर रहे थे और आप दिन भर में 1 से 2 घंटे भी नहीं पढ़ रहे थे, उस समय वही व्यक्ति जिसको आप अनपढ़ समझ रहे हैं या जो व्यक्ति आज बहुत ज़्यादा सफल है, उसने किसी एक स्किल को उठाया होगा और उसमें घंटों मेहनत की होगी।
आज मैं अपना ही एग्जाम्पल ले लूँ तो जब भी मुझे कोई चीज़ सीखना होता है तो मैं छः सात महीने साल भर उस चीज़ को देता हूँ, क्योंकि मार्केट में हमेशा नई नई चीज़ें आती रहती है और उस चीज़ को मैं दस से बारह घंटे हर रोज़ देता हूँ यदि मुझे उसको सीखना है तो। जब सीखना है तो आप पूरा एफर्ट लगा दीजिए, क्योंकि जीवन में किसी भी चीज़ को सिर्फ एक ही बार सीखने की ज़रूरत पड़ती है, उसके बाद आपको बार बार उसे सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो बेसिक इंप्रूवमेंट होते हैं सिर्फ आपको वही करना होता है। जैसे मान लीजिए कि हमारी जो मदर है उन्हें खाना बनाना आता है, तो उन्होंने बचपन में कभी एक ही बार खाना बनाना सीखा होगा और उसके लिए तीन चार महीने पाँच महीने प्रैक्टिस की होगी, और उसके बाद जब उन्हें खाना बनाना आ गया तो जीवन में कभी भी फिर से वापस से प्रैक्टिस नहीं करना पड़ा खाना बनाने के लिए। हाँ, कुछ नई डिश बनाना हो उसके लिए उन्हें ज़रूर थोड़ी सी प्रैक्टिस फिर से करनी पड़ी होगी, लेकिन जो बेसिक खाना बनाने का प्रोसेस है वो तो उनको फिर से कभी भी सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ये खाने वाला एग्जाम्पल क्यों दिया, इसको समझते हैं। देखिए, लाइफ भी ऐसी ही होती है, सफलता भी ऐसी ही होती है। जब आप सफलता के लिए काम करते हैं तो आपको किसी एक चीज़ को सीखने के लिए घंटों मेहनत करनी होती है, आपको बहुत सारे सप्ताह देने होते हैं, बहुत सारे महीने या साल देने होते हैं, तब जाकर वो विशेष स्किल जो है वो आपके अंदर आती है। लेकिन कई व्यक्तियों को लगता है कि अरे ये तो बहुत ही आसान है और बहुत ही आसानी से सीख गया होगा। जैसे कि जब हम बोलकर पैसे कमाते हैं या motivational Speaker हैं, सेमिनार के लिए पैसा लेते हैं, तो लोगों को ऐसा ही लगता है कि इसने किया ही क्या, एक दो किस्से सुनाए, एक दो कहानियाँ सुनाई और इसको पैसे मिल गए। लेकिन क्या इस बोलने की कला को आप बहुत आसान मान रहे हैं? क्या आपको लगता है कि आप जैसे सोच रहे हैं कि सिर्फ स्टेज पर जाना है और बोलकर ही तो आना है, इसमें कोई भी मेहनत नहीं लगती है या किसी भी प्रकार की किसी भी स्किल्स की ज़रूरत नहीं लगती है, तो आप गलत सोच रहे हैं। दुनिया में जितनी भी स्किल है, चाहे वो बोलना है, चाहे वो जादू दिखाना है, चाहे वो गाना गाना है, चाहे वो किसी इंस्ट्रूमेंट को बजाना है, या फिर किसी भी प्रकार की कोई स्किल है, कोई भी स्किल को सीखना आसान नहीं होता है। हर एक स्किल को सीखने के लिए कम से कम किसी भी व्यक्ति को, यदि वो उसमें परफेक्शनिस्ट है, तो उसको एक हज़ार दिन से ज़्यादा लगे ही होंगे। मतलब लगभग उसने तीन चार साल उसमें हर दिन सात से आठ घंटे, नौ घंटे, दस घंटे मेहनत की ही होगी, तभी जाकर वो स्किल में, तभी जाकर वो व्यक्ति जो है उस स्किल में आज महारत बन पाया है। लेकिन यहाँ पर मुझे एक बहुत प्यारी कहानी याद आती है जो कि मैं हर बार सुनाता रहता हूँ जब भी इस एग्जाम्पल को लेता हूँ या इस टॉपिक को उठाता हूँ। जब भी मुझसे कोई पूछता है कि कम पढ़े लिखे लोग इतने सफल क्यों हो जाते हैं, तो मैं कहता हूँ उनका वो एक्सपीरियंस काम में आता है जो उन्होंने सालों से कमाया है, या किसी इस विशेष स्किल के ऊपर वो काम करते हैं और वो बहुत समय तक काम करते हैं और वही जो फ़ायदा होता है उनको बाद में पहुंचता है। यहाँ पर मुझे एक कहानी याद आती है कि एक बार किसी कंपनी का बड़ा सा जहाज़ बनाने का मन हुआ, उन्होंने जहाज़ बनाया, लेकिन वो जहाज़ जो है वो चला ही नहीं। अब बहुत सारे इंजीनियर्स को बुलाया गया जो लोकल में रहते थे, उनके खुद के भी इंजीनियर्स थे, लेकिन कोई भी इंजीनियर उस जहाज़ को चला नहीं पाया, शुरू नहीं कर पाया। जब देखा गया कि किसी से नहीं हो रहा है तो जो देश के जो टॉप इंजीनियर्स थे उनको बुलाया गया। उनसे पूछा गया कि यार भैया तुम कुछ कर दो। कुछ महीने लगे लेकिन उनसे भी वो चालू नहीं हुआ। फिर विदेश से टीम आई कुछ इंजीनियर्स की, क्योंकि उस जहाज़ को बनाने में बहुत सारा पैसा लग गया था। तो जो मेकर था या जो बनाने वाला था उसने सोचा और थोड़े पैसे लग रहे हैं, लेकिन ये जहाज़ चालू हो जाए तो मेरा काम शुरू हो जाए। विदेश के जो इंजीनियर्स थे वो भी आ गए, उन्होंने भी सब कुछ कर लिया, वो जहाज़ चालू नहीं हुआ। अंत में वो व्यक्ति हार थक कर बैठ गया। उसका मैनेजर उसके पास आया और उसने कहा कि सर हमने बहुत प्रयास कर लिया, एक डेढ़ साल लग गए, लेकिन उसके बाद भी ये जहाज़ हमारा चालू नहीं हो रहा है, क्या करना चाहिए? तो उसने कहा कि यार अब तो कुछ काम नहीं है, नए प्रोजेक्ट पर काम करते हैं, इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। उस मैनेजर ने कहा कि हमारी ही सिटी के पास में एक पनडुब्बी सुधारने वाला रहता है, यदि उस पनडुब्बी सुधारने वाले को कुछ बताए, क्योंकि ऐसा लोग कहते हैं कि वो बहुत अच्छी पनडुब्बी सुधारता है और वो बहुत ज़्यादा बूढ़ा है लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस वाला है, उसे बहुत कुछ नॉलेज है। अब इस बात पर जो मालिक था वो हंसने लगा कि कैसे मूर्खतापूर्ण बात कर रहे हो, इतने बड़े बड़े इंजीनियर्स आए हैं, वो जब ठीक नहीं कर पाए तो ये छोटा सा पनडुब्बी सुधारने वाला कैसे ठीक कर देगा। मैनेजर ने कहा कि वैसे भी तो हम किसी नए प्रोजेक्ट पर काम ही करने वाले हैं, लाखों करोड़ों रुपए वैसे भी डूबने वाले हैं, तो क्यों ना एक बार ट्राई किया जाए। तो उस मालिक ने कहा चलो ठीक है यार, तुम्हारी इच्छा है तो तुम ये भी कर लो। ये जो मैनेजर है उस पनडुब्बी सुधारने वाले के पास गया और उसने अपनी इच्छा व्यक्त की। उसने कहा कि ये जो जहाज़ देख रहे हो, ये जहाज़ आपको सुधारना है, बहुत सारे लोग आए लेकिन वो ठीक नहीं कर पाए, नया बना है, कोई दिक्कत है लेकिन हमें समझ नहीं आ रही कि क्या दिक्कत है। पनडुब्बी वाला भी सोच में पड़ गया कि यार ये मेरे पास क्यों आया है, मैं तो सिर्फ छोटी मोटी पनडुब्बी सुधारता हूँ। तो उसने कहा कि चलो ठीक है, मैं देख लूँगा। उसके बाद वो वहाँ पर गया और उस जहाज़ को देखकर आश्चर्यचकित रह गया, इतना बड़ा जहाज़। वो पूरे जहाज़ में घूमा घूमा घूमा, हर जगह घूमा, थोड़ी थोड़ी बातचीत की और हर जगह घूमता रहा। अब हर व्यक्ति आश्चर्यचकित था कि ये पनडुब्बी वाले को यहाँ पर बुला कर ले आए हैं, लेकिन क्या ये इस जहाज़ को सुधार पाएगा? अभी तो ये ही देखने में आश्चर्यचकित है कि इतना बड़ा जहाज़ इसने अपने जीवन में कभी नहीं देखा, तो पहली बार इसे इतना बड़ा जहाज़ देखने को मिल रहा है, तो इसको तो वैसे ही मज़ा आ रहा है, ये सुधार तो नहीं रहा है लेकिन इधर से उधर घूम रहा है। हर व्यक्ति यही सोच रहा था कि इसे कुछ नहीं होने वाला है, हमारा समय ही आज खराब हो रहा है। लेकिन कुछ घंटों के बाद जब वो पूरा जहाज़ घूम लिया तो उसके बाद एक विशेष जगह पर आकर वो पनडुब्बी वाला खड़ा हो गया और खड़े होने के बाद वो ध्यान से एक जगह पर देखने लगा। थोड़ी देर के बाद क्या किया उसने, अपने जो थैला था उसमें से एक हथौड़ी निकाली और हथौड़ी को निकालकर एक विशेष जगह पर एक जोर से चोट मारी, उसके बाद दूसरी चोट मारी और उसके बाद तीसरी जोर से चोट मारी उस हथौड़ी से। हर व्यक्ति आश्चर्यचकित रह, रह गए कि ये जहाज नया का नया है, ये पागल इंसान तो नहीं है, इस पे हथौड़े चला रहा है, कुछ चीज़ें खराब कर देगा ये। हर व्यक्ति ऐसे ही सोच रहा था। लेकिन उसके बाद उस व्यक्ति ने कहा, उस पनडुब्बी वाले ने कहा कि जाइए और जहाज़ को चालू करके देखिए। जैसे ही जहाज़ को चालू किया, एक्चुअल में जहाज़ चालू हो गया और सारे के सारे लोग आश्चर्यचकित रह गए कि ये क्या हुआ।
जिस जहाज को इतने बड़े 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 इंजीनियर्स चालू नहीं कर पाए थे, इस पनडुब्बी वाले ने 3 हथौड़ी मारी और जहाज को चालू कर दिया। ये कैसे आश्चर्यचकित हो गए, मतलब ये कैसा आश्चर्य हो गया, ये हर व्यक्ति सोचने लगा। अब क्या हुआ कि वो पनडुब्बी वाला अपने घर चला गया, सारे के सारे लोग खुश हो गए कि चलो कुछ भी हुआ हो, जहाज तो चालू हो गया। अब ध्यान से समझिएगा, जो ऑनर था उस ऑनर ने कहा कि जाओ भैया उसकी पेमेंट पूछ कर आओ कि कितने पैसे लगे हैं। तो मैनेजर जो है उसके पास जाता है, तो उस पनडुब्बी वाले ने कहा कि 1 लाख रुपए की मेरी फीस है, आप वो मुझे पे कर दीजिए। अब वो मैनेजर आया और वापस से उस मालिक के पास आया। मालिक से कहा कि वो तो 1 लाख रुपए मांग रहा है। मालिक ने हंसते हुए कहा कि कैसा पागल है, मूर्ख है क्या, 3 हथौड़ी मारी है उसने, ना कोई पार्ट्स बदला है ना कुछ किया है, और 1 लाख रुपए किस बात के। तो उसने कहा कि चलो हम 1 लाख रुपए दे देंगे क्योंकि हमारा जहाज़ तो ठीक हो गया जो कि हो नहीं रहा था। तो उसने बहुत बड़ा काम किया है, लेकिन उसे एक बिल बनवा के ले आओ और उसमें लिखवा के ले आओ कि आपने जहाज़ में क्या किया है और आप 1 लाख रुपए जो है किस बात के ले रहे हैं। ठीक है, मैनेजर वहाँ पर चला गया और मैनेजर ने उसको यही बात कही कि आप मुझे लिख कर दे दो, बिल बना कर दे दो, क्योंकि आपने 3 हथौड़ी मारी है और किस बात का 1 लाख रुपये मांग रहे हो। तो ठीक है, उस पनडुब्बी वाले ने एक छोटा सा बिल बना दिया। बिल को पढ़ते ही मैनेजर जो है वो शर्मा गया और हंस दिया और वहाँ से चला गया। इसी बिल को उसने अपने मालिक को दिया और जब मालिक ने इस बिल को पढ़ा तो वो भी हंस दिए और 1 लाख रुपए जो है उस पनडुब्बी वाले के लिए भिजवा दिए। अब आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि उस मैसेज में, उस लेटर में या उस बिल में ऐसा क्या लिखा था कि दोनों के दोनों मुस्कुरा गए। उस बिल में लिखा था कि हथौड़ी मारने के 30 रुपए, इस प्रकार से लिखा हुआ था, और दूसरी जगह लिखा था कि हथौड़ी कहां पर मारना है इस बात के निन्यानवे हजार नौ सौ सत्तर रुपए, और टोटल किया हुआ था 1 लाख रुपए। अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि हर व्यक्ति को हथौड़ी चलाना तो आता है, हर व्यक्ति हथौड़ी चलाना जानता है, लेकिन उस हथौड़ी की चोट कहां पर लगना है ये सिर्फ और सिर्फ एक एक्सपीरियंस वाला व्यक्ति ही जानता है। नए लोग इस बात को नहीं समझ पाएंगे। तो जो बात है, जो टॉपिक है कि क्यों बहुत कम पढ़े लिखे लोग बहुत ज़्यादा सफल हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा पढ़कर भी कुछ लोग सफल नहीं हो पाते हैं, उसका मेन कारण यही है कि हथौड़ी मारना है ये तो आपको पता होता है पढ़ लिख कर, लेकिन एक्सपीरियंस के साथ ही आप ये पता कर पाते हैं, किसी भी स्किल को बार बार टाइम देकर ही आप ये पता कर पाते हैं कि हथौड़ी को चलाना कहाँ है। कम पढ़े लिखे लोग जो सफल हो गए हैं उन्हें ये पता था कि वो हथौड़ी कहाँ चलाना है, उनको हथौड़ी चलाना भी आता था और कहाँ चलाना है ये भी आता था, लेकिन ज़्यादा पढ़ लिख कर व्यक्ति सिर्फ इतना ही समझ पाता है कि हथौड़ी मारना है, वो हथौड़ी मारते रहते हैं मारते रहते हैं, लेकिन कहाँ मारने से वो सफल होंगे, कहाँ मारने से उसको ज़्यादा पैसा मिलेगा, ये कभी वो समझ ही नहीं पाते हैं। तो आशा करता हूं आज की ये जो मोटिवेशनल सीरीज का जो टॉक था वो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट का मुझे बहुत इंतजार रहता है, कमेंट करके जरूर बताएं कि मोटिवेशनल टॉक कैसे लग रहे हैं और किन टॉपिक्स पर आप वीडियो देखना चाहते हैं। यदि आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि ऐसे ही पावरफुल और मोटिवेशनल वीडियोस आपको हमेशा के लिए प्राप्त होते रहे। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।